नमस्कार दोस्तों मैं हूँ आशिश अगनियोत्री और आप देख रहे हैं मेरा चैनल जिसका नाम है अगनियोत्री जी टेक्निकल्स दोस्तों सैमसंग ने गेलेक्सी S8 और S8 प्लस लांच कर दिया है हमने काफी रूमर्स देखे थे कि सैमसंग गेलेक्सी 8 ऐसा होगा वैसा होगा लेकिन अब लांच कर दिया है तो अब पता चल गया है कि सैमसंग गेलेक्सी S8 कैसा है इसमें कोई dual camera नहीं दिया है इन्होंने जो की rumors में आ रहा था कि Samsung Galaxy S8 में dual camera setup होका लेकिन इन्होंने एक camera 12MP वाला camera इन्होंने जो S7 में दिया था वो ही इन्होंने camera setup इसमें किया है लेकिन हाँ इसकी image quality काफी अच्छी कर दिया है इन्होंने तो दोनों ही phone में feature wise दोनों ही same है बस दोनों phone का एक major difference है battery का जिसमें Galaxy S8 में इन्होंने battery जो रखी है वो है 3000 mAh की और Galaxy S8 Plus की जो battery है वो 3500 mAh की इसके साथ में इन्होंने wireless charging का option भी दिया है और Galaxy S8 और S8 Plus की कीमत अभी नहीं पता चली है क्योंकि इन्होंने अभी कीमत का कोई भी खुलासा नहीं किया है लेकिन US के हिसाब से अगर माने तो ये लगभग 48 से 55 की range में होने वाला है 48 का जो होगा वो S8 होगा और 55 की range का जो होगा वो शायद S8 Plus हो सकता है हो सकता है इंडिया में कोई इसकी कीमत 1000 से 2000 रुपे महंगी ही हो या कम हो सकती है क्योंकि अभी कीमत launch नहीं किया है इन्होंने कीमत के बारे में ओवराल फोन का design काफी अच्छा है classy है और handy है बस S8 Plus की जो size होता है वो थोड़ा इन्होंने 6.2 इंच का रखा है तो थोड़ा सा बड़ा पड़ता है लिकिन आप S8 ले सकते हैं वो काफी handy आपके लिए रहेगा जिनको हाँ फैबलेट पसंद है वो S8 Plus की तरफ जाए जिनको mobile पसंद है वो S8 ले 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 दोनों feature wise सेम है दोनों में सारी की सारी configuration सेम है वेट कर रहा हूँ इस phone के लिए जैसे ही ये launch होता है मैं इसको एक purchase करूँगा और इस phone के unboxing video बनाने की कोशिश करूँगा आप लोगों के लिए आपको दिखाऊंगा Galaxy S8 कैसा है तब तक के लिए आप मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए वीडियो को लाइक कीजिए और comment में आप जरूर comment कीजिए कि मेरी ये वाली वीडियो कैसी लगी और मुझे कुछ सुझाव दीजिए ताकि मैं अगली वीडियो इससे और improve कर सकूँ Stay tuned, जै हिंग, जै भारत